StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. INC was formed as a safety valve for Britishers. Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, भारत के फ्रीडम स्ट्रगल में indian national congress ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। 1885 में स्थापित हुई Congress ने देश की भिन्न भिन्न पॉलिटिकल वॉइसेस को नेशनल फ्रीडम मूवमेंट के लिए एक प्लेटफॉर्म मुहैया कराया था। एक तरह से हम ये भी कह सकते हैं कि Congress ही वो संस्था थी जिसने ब्रिटिश सत्ता के खिलाफ फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट की Foundation तैयार की थी। गांधी जी ने Congress द्वारा प्रदान किए गए प्लेटफॉर्म को ही आधार बनाकर नॉन कोऑपरेशन, सिविल डिसोबीडियंस और क्विट इंडिया जैसे मास मूवमेंट चलाए थे और ब्रिटिश सत्ता को भारत से उखाड़ फेंका था। परंतु Congress की स्थापना को लेकर हिस्टोरियंस और पॉलिटिशियंस अलग-अलग राय व्यक्त करते रहे हैं। Congress की स्थापना के पीछे के मोटिव को लेकर यह विवाद Congress की स्थापना के कुछ ही वर्षों बाद शुरू हो गया था। Congress की स्थापना के उद्देश्य को लेकर लाला लाजपत राय, रजनी पामदत्त जैसे लोगों का मानना था कि Congress को अंग्रेजों द्वारा Safety Valve के रूप में स्थापित किया गया था। आज के वीडियो लेक्चर में हम यही जानने का प्रयास करेंगे कि Safety Valve Theory क्या थी, इसे किसने दिया था, क्या Congress की स्थापना वाकई में अंग्रेजों ने अपने इंपीरियल इंटरेस्ट्स को पूरा करने के लिए किसी कंस्पिरेसी के तहत की थी, या फिर Congress की स्थापना भारत के लोगों की राजनीतिक चेतना यानी पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस का कलेक्टिव रिजल्ट थी। आइए सबसे पहले हम Congress की स्थापना और उसके पहले सेशन के बारे में संक्षेप में जान लेते हैं। First session of Congress. Congress के गठन से पहले ही देश में एक अखिल भारतीय संस्था के गठन की पृष्ठभूमि तैयार हो चुकी थी। 1870-80 से ही नेशनलिस्ट लीडर्स एक अखिल भारतीय संगठन के निर्माण के लिए प्रयासरत थे, किंतु इस विचार को मूर्त एवं व्यावहारिक रूप देने का श्रेय एक retired civil servant A O Hume को प्राप्त हुआ। ह्यूम ने 1883 में भारत के प्रमुख नेताओं से संपर्क स्थापित किया और इन नेताओं को एक ऑल इंडिया पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बनाने के लिए प्रेरित किया। 1884 में ह्यूम के प्रयत्नों से एक संस्था इंडियन नेशनल यूनियन की स्थापना हुई थी। इस यूनियन ने पूना में 1885 में देश के पॉलिटिकल लीडर्स का एक सम्मेलन आयोजित करने का निर्णय लिया था, लेकिन 1885 में पूना में कॉलेरा फैल जाने से उसी वर्ष यह सम्मेलन बंबई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत स्कूल में आयोजित किया गया। सम्मेलन में भारत के सभी प्रमुख शहरों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया और यहीं सर्वप्रथम अखिल भारतीय Congress का गठन किया गया। ए ओ ह्यूम के अतिरिक्त सुरेंद्रनाथ बनर्जी तथा आनंद मोहन बोस Congress के प्रमुख आर्किटेक्ट्स माने जाते हैं। Congress के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता व्योमेश चंद्र बनर्जी ने की थी। इसमें 72 पॉलिटिकल एक्टिविस्ट्स ने पार्टिसिपेट किया था, जिनमें से अधिकांश टीचर्स, लॉयर्स, बिजनेसमैन, इंडस्ट्रियलिस्ट्स और लैंडलॉर्ड्स थे।
इसके पश्चात प्रतिवर्ष भारत के विभिन्न शहरों में इसका वार्षिक अधिवेशन आयोजित किया जाने लगा। आइए अब हम Congress के गठन से जुड़ी Safety Valve Theory को समझने का प्रयास करते हैं। Myth of safety valve theory. पहले पहल Congress के एक्सट्रीमिस्ट लीडर लाला लाजपत राय ने यंग इंडिया में वर्ष 1916 में पब्लिश अपने आर्टिकल में Congress के गठन के संदर्भ में Safety Valve Theory का इस्तेमाल Congress के मॉडरेट लीडर्स पर हमला करने के लिए किया था। लाला लाजपत राय के अनुसार Congress वाइसरॉय लॉर्ड डफरिन के दिमाग की उपज थी और ए ओ ह्यूम ने डफरिन के डायरेक्शन, गाइडेंस और एडवाइस पर ही Congress की स्थापना की थी, जिससे उस समय भारतीय जनता में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध बढ़ते हुए जन असंतोष को 1857 जैसे हिंसक विद्रोह के रूप में फूटने से रोका जा सके और इस जन असंतोष को बाहर निकलने या वेंट आउट के लिए सुरक्षित, शांतिपूर्ण और कॉन्स्टिट्यूशनल मार्ग उपलब्ध कराया जा सके। ऐसा कहा जाता है कि सिविल सर्वेंट के रूप में कार्य करते हुए ह्यूम को अपने सोर्सेज से कुछ ऐसी क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन प्राप्त हुई थी कि जल्द ही भारत में एक वायलेंट रिवोल्ट होने की संभावना है। इस क्लासिफाइड रिपोर्ट के आधार पर ह्यूम का मानना था कि यदि Congress जैसे किसी संगठन की स्थापना हो जाए तो वो जनता की दबी हुई भावनाओं एवं ब्रिटिश सत्ता के विरुद्ध बढ़ रहे असंतोष को बाहर निकालने का रास्ता प्रदान करने वाली संस्था सिद्ध होगी। 1940 में हिस्टोरियन और कम्युनिस्ट थिंकर रजनी पाम दत्त ने अपनी बुक इंडिया टुडे में Safety Valve Theory को एक बार फिर से उठाया। उन्होंने लिखा है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के डायरेक्ट इनिशिएटिव और गाइडेंस के द्वारा Congress अस्तित्व में आई थी। Congress का गठन कर अंग्रेज भारत में आने वाली क्रांति को विफल करने की कोशिश करना चाहते थे, जिसमें वे काफी हद तक सफल भी रहे। रजनी पाम दत्त का कहना है कि यह अलग बात है कि Congress समय रहते एक नेशनलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन में तब्दील हो गई और इस पर ब्रिटिश एम्पायर के प्रति निष्ठावान लोगों के बजाय उन लोगों ने अधिकार कर लिया जो भारत को जन आंदोलनों के जरिए आजाद करवाना चाहते थे। परंतु इसका दोहरा चरित्र बरकरार रहा और समय-समय पर Congress ने जहां एक ओर ब्रिटिश शासन के खिलाफ संघर्ष किया, वहीं कई मौकों पर Congress ने ब्रिटिश सत्ता का सहयोग भी किया। इसने मास मूवमेंट की अगुवाई भी की और जब जनता ने क्रांति के रास्ते पर बढ़ना शुरू किया तो Congress ने जनता को धोखा देकर ब्रिटिश गवर्नमेंट का साथ दिया। दत्त के अनुसार गोपाल कृष्ण गोखले से लेकर गांधी तक Congress नेतृत्व का यह दोहरा चरित्र दरअसल भारतीय बुर्जुआ वर्ग के दोहरे और ढुलमुल कैरेक्टर को ही दिखाता है, जिसकी चरम परिणति माउंटबैटन प्लान के रूप में भारत के पार्टीशन को एक्सेप्ट करने के रूप में हुई थी। 1939 में आरएसएस के सर संघचालक एम एस गोलवालकर ने भी Congress के सेक्युलरिज्म के कारण उसे नॉन नेशनलिस्ट बताने के लिए Safety Valve Theory का इस्तेमाल किया था।
इसके अलावा सी एफ एंड्रूज और गिरिजा मुखर्जी जैसे लिबरल लीडर्स ने भी भारत में Congress का उदय और विकास में Safety Valve Theory को सही माना है। इनका मानना था कि इससे भारत व्यर्थ के खून खराबे से बचा रहा। Safety Valve Theory के मिथक को हिस्टोरिकल फैक्ट बनाने में सात वॉल्यूम की उस क्लासिफाइड रिपोर्ट की निर्णायक भूमिका रही है, जिसके बारे में ह्यूम का कहना था कि उन्होंने इस रिपोर्ट को 1878 में शिमला में पढ़ा था। इस रिपोर्ट को पढ़ने के बाद ह्यूम को यह यकीन हो गया था कि भारत में जन असंतोष उबल रहा था और भारतीय समाज के निचले तबके के लोग ब्रिटिश शासक को हिंसा के द्वारा उखाड़ फेंकने वाले हैं। ह्यूम को मिली इस रिपोर्ट के बारे में पहली बार चर्चा हमें 1913 में विलियम वेडरबर्न द्वारा लिखी ए ओ ह्यूम की बायोग्राफी में मिलता है। लाला लाजपत राय ने वेडरबर्न द्वारा लिखी ए ओ ह्यूम की बायोग्राफी से ही क्लासिफाइड रिपोर्ट के अंशों को Safety Valve Theory के सबूत के तौर पर पेश किया था। लाला लाजपत राय ने अपने आर्टिकल में ह्यूम की बायोग्राफी से रिपोर्ट को कोट तो किया था, पर यह कहीं नहीं बताया था कि यह रिपोर्ट किसने तैयार की थी और ह्यूम के पास कैसे आई। बाद में हिस्टोरियंस ने अपने आप ही अंदाजा लगा लिया कि यह रिपोर्ट ब्रिटिश सरकार द्वारा पुलिस अथवा सीआईडी से मिले इनपुट के आधार पर तैयार की गई थी और ह्यूम को सिविल सर्वेंट होने के नाते पढ़ने के लिए मिल गई थी। आजादी के बाद इस मिस्टीरियस रिपोर्ट को आरसी मजूमदार और ताराचंद जैसे हिस्टोरियंस ने भी एक हिस्टोरिकल फैक्ट मान लिया और इसी आधार पर Safety Valve Theory को सही बताया जाने लगा। 1950 के बाद जब कई हिस्टोरियंस ने इस रिपोर्ट की नेशनल आर्काइव में तलाश की तो उन्हें यह कहीं भी नहीं मिली। ऐसे में उन्हें इस रिपोर्ट की सत्यता पर डाउट होना चाहिए था, परंतु इसके विपरीत उन्होंने ये मान लिया कि अंग्रेजों ने भारत से जाते समय इस रिपोर्ट को नष्ट कर दिया होगा। परंतु यह रिपोर्ट एक मिथक से ज्यादा कुछ नहीं थी। इसका पहला साक्ष्य तो हमें इसी बात से मिल जाता है कि 1878 में Hume revenue, agriculture and commerce department के सेक्रेटरी थे। ऐसे में उनके पास होम डिपार्टमेंट से जुड़ी इंटरनल सिक्योरिटी से संबंधित क्लासिफाइड रिपोर्ट का एक्सेस होना लगभग असंभव था। दूसरा, विलियम वेडरबर्न ने ह्यूम की बायोग्राफी में जिस जगह इस क्लासिफाइड रिपोर्ट का उल्लेख किया है, उस चैप्टर का नाम है भारतीय धार्मिक नेता। इस चैप्टर की शुरुआत में ही वेडरबर्न ने लिख दिया है कि ह्यूम को भारत में जनता में बढ़ते हुए आक्रोश और आने वाले खतरे के बारे में चेतावनी उन धार्मिक नेताओं से मिली थी जो भारत के विभिन्न भागों में बसे लोगों के धार्मिक जीवन को नियंत्रित करते थे। वाइसरॉय डफरिन और रिपन के पर्सनल लेटर्स के पब्लिक हो जाने के बाद इस तथाकथित क्लासिफाइड रिपोर्ट को लेकर स्थिति एकदम स्पष्ट हो चुकी है कि ह्यूम को जन आक्रोश की जानकारी इन्हीं धार्मिक नेताओं के माध्यम से हुई थी, न कि किसी सरकारी रिपोर्ट से।
डफरिन और रिपन ने अपने निजी पत्राचार में कई बार इस बात की खीज व्यक्त की है कि ह्यूम बार बार अपने गोपनीय सोर्सेज से ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध जनता के हिंसक विद्रोह की बात करते हैं, पर जब उनसे पूछा जाता है कि उन्हें ये जानकारी कहां से मिली तो वे थियोसॉफी की बात करने लगते हैं। वास्तव में ह्यूम थियोसॉफी में बहुत भरोसा रखते थे और भारत में अपने कार्यकाल के दौरान उनका ब्रह्म विद्या जानने वाले ऐसे कई महात्माओं से परिचय हुआ जिनके बारे में स्वयं ह्यूम का विश्वास था कि वे महात्मा बहुत पहुंचे हुए लोग होते हैं जो लोगों के मनोभावों को दूर से ही जान सकते हैं, नियंत्रित और निर्देशित कर सकते हैं। उपरोक्त जानकारी की एनालिसिस के आधार पर हम कह सकते हैं कि जिस रिपोर्ट को शिमला में देखने का ह्यूम ने दावा किया था वो ह्यूम के इन्हीं मित्रों द्वारा तैयार की गई थी। आइए अब हम देखते हैं कि ह्यूम की भूमिका को लेकर तत्कालीन पॉलिटिकल लीडर्स के क्या विचार थे। A O Hume is used by Congress as lightning conductor. Historian Bipin Chandra के अनुसार अगर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने Congress की स्थापना Safety Valve के रूप में की थी तो नेशनलिस्ट लीडर्स ने भी ह्यूम का उपयोग एक लाइटनिंग कंडक्टर के रूप में किया था। एम जी रानाडे, दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, जी सुब्रमण्यम अय्यर और सुरेंद्र नाथ बनर्जी जैसे नेताओं ने इसलिए ह्यूम से सहयोग लिया क्योंकि वो शुरुआत में ही सरकार से दुश्मनी नहीं मोल लेना चाहते थे। उनका सोचना था कि अगर Congress जैसे सरकार विरोधी संगठन का मेन ऑर्गेनाइजर एक रिटायर्ड सिविल सर्वेंट होगा तो इस संगठन के प्रति ब्रिटिश गवर्नमेंट को संदेह नहीं होगा। इस कारण Congress पर सरकारी हमले की गुंजाइश कम होगी। Congress के गठन में ह्यूम और अन्य अंग्रेजों के योगदान को स्वीकार करते हुए गोपाल कृष्ण गोखले ने भी कहा था कि कोई भी भारतीय indian national congress का गठन करने का खतरा नहीं उठा सकता था, क्योंकि अगर कोई भी भारतीय इस तरह के आंदोलन को शुरू करने के लिए आगे आया होता तो भारत में ब्रिटिश गवर्नमेंट इस आंदोलन को अस्तित्व में ही नहीं आने देती। यदि Congress के फाउंडर ह्यूम जैसे प्रतिष्ठित अंग्रेज न होते तो उस समय किसी भी पॉलिटिकल मूवमेंट को ब्रिटिश गवर्नमेंट संदेह से देखती और तुरंत ही आंदोलन को दबाने के लिए कोई न कोई रास्ता निकाल लेती। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि अलग-अलग पॉलिटिकल लीनिंग के लोगों ने अपने-अपने नजरिए से Congress के गठन के संदर्भ में Safety Valve Theory को सही बताया है। परंतु क्या यह बात वाकई में सही थी? आइए देखते हैं। True cause, national inspiration. Modern historians का मानना है कि 1885 में indian national congress का गठन कोई अनएक्सेप्टेड इवेंट नहीं था, बल्कि ये 1860 और 1870 के दशक से देश में जन्म ले रही पॉलिटिकल अवेयरनेस का ही रिजल्ट था। 1880 तक भारतीय जनता की एजुकेटेड क्लास राजनीतिक रूप से काफी हद तक जागरूक हो चुकी थी। उदाहरण के लिए इस दौर में नेशनलिस्ट लीनिंग के कई राजनीतिक संगठन और न्यूज़पेपर्स अस्तित्व में आए।
बंगाल में 1876 में सुरेंद्र नाथ बैनर्जी और आनंद मोहन बोस की लीडरशिप में इंडियन एसोसिएशन का गठन किया गया था। इसी प्रकार 1884 में मद्रास महाजन सभा और फिरोज शाह मेहता द्वारा 1885 में बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन का गठन किया गया। ये सभी Congress के पूर्ववर्ती संगठन थे जो देश के अलग-अलग रीजन में पॉलिटिकल अवेयरनेस फैला रहे थे। इसी के साथ-साथ इसी दौर में नेशनलिस्ट न्यूज़पेपर्स का भी पब्लिकेशन शुरू हुआ, जैसे हिंदू, ट्रिब्यून, बंगाली, मराठा और केसरी आदि। इन न्यूज़पेपर्स ने भारतीय जनता को समान रूप से प्रभावित करने वाली मांगों से परिचित कराया और उनमें एक कॉमन कॉज के लिए लड़ने की भावना का संचार किया। इस दौर के कांग्रेसी नेताओं को इस बात का एहसास था कि देश की इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और सोशल कंडीशंस देश के लोगों को एक दूसरे के करीब ला रही हैं। इसलिए गोखले जैसे नेताओं ने इस बात पर जोर दिया कि Congress को ज्यादा से ज्यादा लोगों में नेशनल मूवमेंट के प्रति अवेयरनेस पैदा करनी चाहिए और ये काम इस तरीके से सावधानीपूर्वक करना चाहिए कि देश की जनता धर्म, जाति और वर्ग की विभिन्नताओं को एक तरफ रखकर देश की आजादी के लिए एकजुट हो सके। Congress के लीडर्स जानते थे कि भारत में जिस तरह की विविधताएं हैं वैसी दुनिया में कहीं और नहीं है। ऐसे में उन्हें ब्रिटिश सत्ता की भारतीय समाज में दरार डालने वाली पॉलिसीज के बीच से नेशनल मूवमेंट को मनूवर करना था। इसलिए उन्होंने दो तीन काम किए। पहला तो ये कि उन्होंने सिर्फ उन्हीं मुद्दों को उठाने की कोशिश की जो सभी भारतीयों को समान रूप से प्रभावित करते थे, और दूसरा, मूवमेंट की शुरुआत में उन्होंने भारत के प्रति लिबरल व्यू रखने वाले ह्यूम जैसे अंग्रेजों का सहयोग लिया, और तीसरा, उन्होंने प्रारंभ से ही अग्रेसिव होकर मूवमेंट नहीं चलाया बल्कि कॉन्स्टिट्यूशनल तरीकों का प्रयोग किया। इससे वे आंदोलन को न सिर्फ अंग्रेजों के दमन से सुरक्षित रख सके बल्कि उन्होंने आंदोलन को मैच्योरिटी की स्टेज तक पहुंचा दिया, जिसके बाद indian national congress अपने आप में पॉलिटिकली इतनी स्ट्रांग हो चुकी थी कि ब्रिटिश सत्ता के लिए भी उसे इग्नोर करना या कुचलना संभव नहीं रह गया था। कंक्लूजन। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि Congress का गठन भारत की राष्ट्रीय चेतना का स्वाभाविक विकास था, जिसमें भारतीय जनता की आकांक्षाएं शामिल थीं। Congress के गठन के समय भारत की जिन विशिष्ट राजनीतिक दशाओं ने भारत को आंदोलन के लिए मॉडरेट तरीकों का इस्तेमाल करने के लिए प्रेरित किया था, उन्हीं राजनीतिक दशाओं ने Congress को ब्रिटिश सत्ता के दमन से बचने के लिए ह्यूम जैसे लिबरल और भारत से प्रेम करने वाले अंग्रेजों का सहयोग लेने के लिए प्रेरित किया था। जबकि Safety Valve Theory जैसे मिथ का अलग-अलग पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम के लोगों द्वारा अपने-अपने पॉलिटिकल एजेंडे को पूरा करने के लिए प्रयोग किया गया था। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।